हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हो आप सब। मैथमेटिक्स के इस video में आप सभी का स्वागत है और आज के इस video में हम class10 से chapter no. 14 statistics discuss करने वाले हैं। इस चैप्टर में कौन-कौन से टॉपिक हैं और उन्हें किन मेथड और फॉर्मूला से सॉल्व किया जाता है वो सब आज के इस video में हम डिस्कस करेंगे। तो चलिए बिना किसी देरी के आज का ये वीडियो स्टार्ट करते हैं। हाँ जी स्टूडेंट, इस चैप्टर में हमें तीन इंपॉर्टेंट टॉपिक जो है वो डिस्कस करने हैं। सबसे पहला टॉपिक जो आपके पास आता है वो है Mean. दूसरा टॉपिक जो हम डिस्कस करेंगे स्टूडेंट वो है mode, और तीसरा स्टूडेंट यहाँ पे टॉपिक आता है वो है median. तीन टॉपिक यहाँ पे मेन है हमारे, Mean, mode and median. तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं Mean की। तीनों ही मेथड स्टूडेंट, जब कभी भी हमें एवरेज निकालनी हो तो एवरेज निकालने के लिए तीन मेथड्स हमारे पास बने हुए हैं, जिसमें से हम Mean को हम समझेंगे। जितनी भी एवरेज होती है ना, एवरेज को फाइंड आउट करने के लिए इन मेथड का यूज किया जाता है। तो अगर हमें Mean निकालना है तो Mean निकालने के लिए स्टूडेंट हमारे पास तीन मेथड हैं। नंबर एक, जो सबसे पहला मेथड हमारे पास आता है स्टूडेंट वो है डायरेक्ट मेथड। सबसे पहला मेथड है डायरेक्ट मेथड। दूसरा मेथड जो हम यूज कर सकते हैं वो है step deviation method, step deviation method. और तीसरा मेथड जो हम यूज कर सकते हैं वो है assumed mean method, assumed mean method. आज हम इन मेथड को डिस्कस करेंगे और साथ ही साथ इन्हें किन फॉर्मूला से सोल्व किया जाता है वो सब डिस्कस करने वाले हैं। ठीक है स्टूडेंट, अगर आप डायरेक्ट मेथड लगा के Mean फाइंड आउट करने जा रहे हैं, ध्यान रखिए स्टूडेंट Mean को इस चैप्टर में हम एक्स बार से डिनोट करेंगे। और अगर आप मान लीजिए यहाँ पे डायरेक्ट मेथड लगा के Mean निकालने जा रहे हैं तो आपको फॉर्मूला लगाना होगा X bar is equal to summation F I X I upon में कैपिटल एन। ठीक है, यहाँ पे जो समेशन का साइन है इसे बोलते हैं सिग्मा। ठीक है, समेशन का कहने का मतलब है सभी टर्म्स जितनी भी होंगी उनको ऐड करना, तो उसे हम समेशन बोलते हैं। वैसे इसका सिंबल सिग्मा के नाम से यूज किया जाता है। ठीक है, उसके बाद आता है यहाँ पे एफ आई। एफ आई का मतलब है student number of, number of frequency, यानी जो हमारा फ्रीक्वेंसी वाला कॉलम होगा उसे बोलते हैं। और यहाँ पे जो एक्स आई है ये है हमारी क्लास मार्क, क्लास मार्क। ठीक है, जब क्वेश्चन मैं आपको कराऊंगा तो मैं आपको बताऊंगा ये कॉलम कौन सा है हमारा। ठीक है ना, एफ आई के ठीक बाद में बनेगा एक्स आई। ठीक है, उसके बाद अगर आप स्टेप डेविएशन मेथड लगा के Mean फाइंड आउट करने जा रहे हैं स्टूडेंट, तो उसके लिए जो फॉर्मूला आपने यूज करना है वो है X bar is equal to A plus A plus summation F I U I upon में एन इंटू में एच। तो ये फॉर्मूला लगा के आप मीन फाइंड आउट कर सकते हैं। यहाँ पे जो ए है वो होगा हमारा एज्यूम्ड मीन, ठीक है, एज्यूम्ड मीन होगा, हम ये ए एज्यूम करेंगे। क्वेश्चन जब मैं लूंगा तो आपको समझ में आएगा वहाँ पे। एफ आई फिर से हमारा यहाँ पे स्टूडेंट क्या है, जो फ्रीक्वेंसी वाला कॉलम होगा वो होगा, ये एग्जाम में हमेशा दिया होगा। और यहाँ पे मेन जो चीज़ है वो है स्टूडेंट you I. You आई को हम कैसे फाइंड आउट करेंगे, यू आई का जो फॉर्मूला हमारे पास है स्टूडेंट वो है X I minus A upon में H, X I minus A upon में एच, ठीक है। यहाँ पे जो एच है, एच का मतलब है क्लास साइज। क्या मतलब है यहाँ पे, क्लास साइज, यानी कि जो क्लास इंटरवल होगी उनका डिफरेंस कितना है, यानी क्लास इंटरवल में कितने कितने का डिफरेंस है। जैसे 10 से 20, 20 से 30, 30 से 40, 40 से 50, जिसमें 10-10 का डिफरेंस आ रहा है ना, उसे बोलते हैं एच। ठीक है स्टूडेंट, इसमें कैपिटल एन का जिक्र हुआ है दोनों फॉर्मूलों में, तो यहाँ पे स्टूडेंट एन का मतलब होता है, एन का मतलब है total number of frequency, total number of frequency, यानी summation F I, F I के कॉलम को अगर आप प्लस कर देंगे तो उसे हम कैपिटल एन से भी डिनोट करते हैं। कई टीचर स्कूल में सिग्मा एफ आई भी लिखते हैं, तो घबराने की जरूरत नहीं है, दोनों में से किसी एक चीज से आप लिख सकते हैं। ठीक है, उसके बाद अगर आप मीन फाइंड आउट करने जा रहे हैं एज्यूम्ड मीन मेथड से, तो उसके लिए आपको फॉर्मूला लगाना है X bar is equal to A plus summation F I D I upon में एन। ठीक है, बाकी सारी चीजें तो वही हैं इसके अंदर, सिर्फ एक्स्ट्रा चीज क्या आई है, डी आई। तो यहाँ पे स्टूडेंट जो डी आई है वो है एक्स आई माइनस ए। ठीक है, एक्स आई माइनस ए, यानी ए जो यहाँ पे है वो एज्यूम्ड मीन होगा। तो मेरे साथ साथ रिवाइज कर लीजिए, साथ साथ नोटबुक में उतार लीजिए। सबसे पहला मेथड मीन को फाइंड आउट करने के लिए डायरेक्ट मेथड, फॉर्मूला है X bar is equal to summation F I X I upon में एन। दूसरा मेथड जो है step deviation method, X bar is equal to A plus summation F I U I upon में एन इंटू में एच। ठीक है, और तीसरा जो फॉर्मूला हम यूज करेंगे एज्यूम्ड मीन मेथड से वो है X bar is equal to A plus summation F I D I upon में एन। तो मीन निकालने के लिए स्टूडेंट हम ये तीन मेथड अप्लाई करेंगे। ठीक है ना, अब दिमाग में स्टूडेंट एक डाउट आ रहा होगा, अगर हम मीन को सिर्फ डायरेक्ट मेथड से सोल्व कर सकते हैं जो कि हम नाइन्थ स्टैंडर्ड में भी करते थे, तो ये बाकी के दो फॉर्मूले क्यों बने हैं? स्टूडेंट काफ़ी सारे क्वेश्चन ना हमारे पास ऐसे आएंगे जिसमें हमें डायरेक्ट मेथड से सोल्व करने में प्रॉब्लम होगी, यानी टाइम को बचाने के लिए ना, टाइम को बचाने के लिए ये दोनों मेथड बने हैं। ठीक है ना, तो काफ़ी जगह हम क्या करेंगे, एफ आई और एक्स आई के कॉलम को जब मल्टीप्लाई करेंगे तो वहाँ हमें दिक्कत आ सकती है। तो मल्टीप्लाई में डिफिकल्टी ना हो, कैलकुलेशन में डिफिकल्टी ना हो, इस वजह से ये दोनों मेथड बने हैं। तो ये डाउट आपका क्लियर हो गया। ठीक है स्टूडेंट, अब जब मैं 14.1 आपको कराऊंगा स्टूडेंट, तो पॉइंट वन में मैं जितने भी क्वेश्चन हैं इन तीनों मेथड से आपको दिखा दूंगा, आपको तीनों मेथड आ जाएंगे, ठीक है ना। अब हम जिक्र कर लेते हैं स्टूडेंट मोड का। जो अगला टॉपिक हम यानी 14.2 हम पढ़ेंगे, उसमें हम पढ़ेंगे मोड को। तो मोड के लिए जो फॉर्मूला स्टूडेंट आपको याद रखना है, मोड का जो फॉर्मूला है वो है L plus, L plus bracket में F one minus F zero upon में two F one minus F zero minus F two into में एच। ये फॉर्मूला हमें स्टूडेंट लगाना है यहाँ पे, ठीक है ना। फॉर्मूला थोड़ा बड़ा है लेकिन एक दो बार आप लिखेंगे तो आपको याद हो जाएगा, ठीक है ना। यहाँ पे जो एल है स्टूडेंट, एल का मतलब है lower limit of, lower limit of modal class, ठीक है। इसमें हमारे पास एक मॉडल क्लास आएगी तो उसमें जो एल है वो लोअर लिमिट होगा। और यहाँ पे जो स्टूडेंट एफ वन है, एफ वन का मतलब यहाँ पे है frequency of, frequency of modal class, frequency of modal class. जो हमारी मॉडल क्लास होगी, मैं जब क्वेश्चन कराऊंगा तो आपको बताऊंगा मॉडल क्लास कैसे बनाते हैं, ठीक है ना। तो फ्रीक्वेंसी ऑफ मॉडल क्लास यहाँ पे ये जो हमारा है वो हो जाएगा एफ वन। उसी के बाद स्टूडेंट फॉर्मूले में यूज किया गया है एफ जीरो। एफ जीरो का मतलब क्या है? एफ जीरो का मतलब है frequency of the class, frequency of the class preceding, preceding the modal class, preceding the modal class. यानी जो भी हमारी फ्रीक्वेंसी ऑफ मॉडल क्लास होगी ना, ठीक उससे पहले वाली जो फ्रीक्वेंसी होगी ना स्टूडेंट, उसको बोलते हैं प्रीसीडिंग द मॉडल क्लास, ठीक है। उसके बाद स्टूडेंट एक फॉर्मूले में यूज किया गया है यहाँ पे एफ टू। एफ टू का मतलब है, ये भी सेम है, frequency of the, frequency of the class, यहाँ पे आ जाएगा सक्सीडिंग, यानी उसके बाद वाली, succeeding the, succeeding the modal class, modal class. यानी आसान शब्दों में आपको बता देता हूँ स्टूडेंट, जो भी हमारी, जो भी हमारी मॉडल क्लास के ठीक सामने जो फ्रीक्वेंसी आएगी, मॉडल क्लास के ठीक सामने जो फ्रीक्वेंसी आएगी, उससे ऊपर वाली फ्रीक्वेंसी को बोलेंगे एफ जीरो और उसके नीचे वाली फ्रीक्वेंसी को हम बोलेंगे एफ टू, ठीक है। क्वेश्चन में आपको एक एक चीज मैं बता दूंगा, ठीक है, टेंशन लेने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं है। एच यहाँ पे फिर हमारा वही हो जाएगा, क्या हो जाएगा यहाँ पे, क्लास साइज, क्लास साइज, ठीक है ना, या फिर डिफरेंस भी इसको हम बोल सकते हैं, ठीक है स्टूडेंट। नेक्स्ट टॉपिक जो हम पढ़ेंगे स्टूडेंट 14.3 में वो है मीडियन, ठीक है। मीडियन के लिए भी स्टूडेंट आपके पास एक ही फॉर्मूला है, तो मीडियन निकालने के लिए, मीडियन निकालने के लिए फॉर्मूला है L plus, L plus N by two minus C F upon में एच इंटू में, सॉरी, अपॉन में एफ आएगा इंटू में एच, ठीक है ना। हमेशा ध्यान रखिए एच हमेशा मल्टीप्लाई में ही आता है तीनों मेथड में। देखिए यहाँ भी मल्टीप्लाई में है, यहाँ भी मल्टीप्लाई में है, और हमारा एक स्टेप डिवीजन मेथड था, यहाँ भी देखिए मल्टीप्लाई में है, ठीक है ना। एच मल्टीप्लाई में रहता है और एफ डिवाइड में आएगा इस फॉर्मूले में, ठीक है। एल वही फिर से लोअर लिमिट ऑफ, यहाँ पे मॉडल क्लास लिखा था तो यहाँ पे एल होगा lower limit of median class. L का मतलब यहाँ पे क्या है, Lower limit of, lower limit of median class, median class. ठीक है स्टूडेंट, सी एफ नया आया है, सी एफ का मतलब यहाँ पे स्टूडेंट है cumulative, cumulative frequency, cumulative frequency. ये क्या है ये भी हम क्वेश्चन में आपको दिखाएंगे। 14.3 का टॉपिक है ना ये, जब 14.3 कराऊंगा तो आपको सारी बातें समझा दूंगा। ये हम करेंगे 14.2 में और इसको हम डिस्कस करने वाले हैं 14.1 में। मेरा अगला ही लेक्चर है 14.1 में, हम इसको देख लेंगे। ठीक है, उसके बाद एफ फिर से वही frequency of, frequency of modal class. ठीक है, एच का मतलब क्लास साइज होगा यहाँ पे, और कोई नई चीज़ नहीं है। तो ये तीन टॉपिक जो स्टूडेंट है वो हम डिस्कस करेंगे इस चैप्टर के अंदर। आप ये तीनों टॉपिक के फॉर्मूले जितने भी हमने यूज़ करे हैं ये अच्छे से याद कर लीजिए। फॉर्मूला का खेल है, तो देखिए एक फॉर्मूला ये रहा, एक ये रहा, एक ये रहा, एक दो तीन और ये चार और ये पाँच, यानी टोटल पाँच फॉर्मूले हैं और फॉर्मूला बेस्ड ही ये चैप्टर है, बिल्कुल आसान चैप्टर है। ठीक है स्टूडेंट, तो चलिए स्टूडेंट आज के लिए इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में हम 14.1 डिस्कस करेंगे। तब तक के लिए good bye and take care.